आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, हमें यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग बहुलक के बीच अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है, तथा प्रत्येक का एक एक उदाहरण दीजिए। तो मैं यहाँ पे इसके बीच में डिफरेंस बताना है कि थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग के बीच में क्या डिफरेंस होता है और इसका एक एक एग्जाम्पल बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसका यहाँ पे लिख लेते हैं थर्मोप्लास्टिक, ठीक है, और दूसरा हमारा क्या है, थर्मोसेटिंग, ठीक है। तो हम इसमें जानेंगे कि ये क्या होते हैं और इनके कौन से ऐसे गुण हैं जिनमें भिन्नता है, जिनमें डिफरेंस है, ठीक है। तो थर्मोप्लास्टिक क्या होता है कि ये जो अभिक्रिया हो, इसमें जो संश्लेषण होता है वो योगात्मक बहुलकीकरण से होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, संश्लेषण जो होता है, संश्लेषण योगात्मक बहुलकीकरण के प्रकार का होता है, ठीक है, योगात्मक बहुलकीकरण द्वारा होता है, ये भी लिख सकते हैं, ठीक है। और जो थर्मोसेटिंग में होता है, थर्मोसेटिंग में क्या होता है कि इसमें जो संश्लेषण होता है वो होता है संघनन बहुलकीकरण द्वारा, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होता है उसको संघनन बहुलकीकरण द्वारा संश्लेषित किया जाता है, द्वारा संश्लेषित किया जाता है, ठीक है। और इसमें सेकंड पॉइंट क्या है कि जो आणविक श्रृंखलाएं होती हैं उनके मध्य कैसे बंधन होते हैं, माध्यमिक बंधन होते हैं, ठीक है। तथा जो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होता है उसमें किस प्रकार के बंधन होते हैं, प्राथमिक बंधन होते हैं। और साथ ही साथ इसमें क्या होता है, क्रॉस लिंकिंग स्ट्रक्चर होता है ये, तो इसमें होता है मजबूत क्रॉस लिंक द्वारा ये एक साथ रखे जाते हैं, ठीक है। अब हम इसके और भी डिफरेंस देखते हैं। जो थर्मोप्लास्टिक बहुलक होते हैं उसमें कम गलनांक होता है उनका, ठीक है, और उनकी जो तन्यता यानी कि जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है वो भी कम होती है। लेकिन जो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होते हैं उसके जो गलनांक होते हैं वो उच्च होते हैं, ठीक है। तथा जो उनकी तन्यता, जिसे हम तन्य शक्ति भी बोलते हैं, मतलब टेंसाइल स्ट्रेंथ, वो ज़्यादा होती है थर्मोप्लास्टिक के कंपैरिजन में, ठीक है।
तो जो थर्मोप्लास्टिक बहुलक होते हैं वो आणविक, उनका आणविक भार कम होता है, ठीक है। लेकिन जो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होते हैं उनका आणविक भार ज़्यादा होता है थर्मोप्लास्टिक के कंपैरिजन में, ठीक है। तो अब हमें इसके एग्जाम्पल देखने हैं। तो थर्मोप्लास्टिक के एग्जाम्पल में क्या क्या आ जाएगा? पॉलीस्ट्रीन, ठीक है, पॉलीस्टाइरीन, नाइलॉन, एक्रिलिक, टेफ्लॉन, ठीक है। और थर्मोसेटिंग के एग्जाम्पल क्या क्या है? वल्कनीकृत rubber, Bakelite, vinyl ester resin, इन सभी में क्या होता है? इन सभी में ये एक प्रकार के क्रॉस लिंकिंग पॉलीमर भी कहलाते हैं, ठीक है। इसमें क्रॉस लिंकेज होती है। तो ये तो हमने देखे इन सभी के एग्जाम्पल और थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग बहुलक में क्या डिफरेंस है वो भी हमने देखा, ठीक है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।